पांच राज्यों में हो रहे चुनाव 2019 लोकसभा चुनाव से पहले जनता का मूड जानने का मौका है और इसलिए BJP, Congress और सभी पार्टियां अपने पूरे दमखम के साथ मैदान में उतरी है और सभी पार्टियों के साथ ही साथ मुख्य पार्टियां Congress और BJP इन सभी पांचों राज्यों में जी तोड़ मेहनत कर रही है कि किस तरह इन राज्यों की जनता का आशीर्वाद प्राप्त हो जाए और सत्ता का सेमीफाइनल कहे जाने वाले इस चुनाव में एक मनोवैज्ञानिक दबाव बनाया जा सके। अगर इस चुनाव में Congress की विजय होती है तो Congress BJP और Modi सरकार पर हमलावर हो जाएगी और ये प्रचार करेगी कि Modi सरकार ने कुछ नहीं किया। तो दूसरी तरफ अगर इन राज्यों में BJP की जीत होती है तो इसका श्रेय Modi को मिलेगा और BJP ये प्रचार करेगी कि हमारी नीतियों और Modi सरकार की योजनाओं की वजह से जीत मिली है। लेकिन मतगणना से पहले BJP और Congress के लिए Rajasthan में खबरें कुछ खट्टी मीठी रही हैं। अभी तक के सभी सर्वे में Rajasthan की जनता Congress की सरकार बनवा रही है, लेकिन सर्वे और जनता का मूड चुनाव में हवाओं की तरह रोज बदलते और बिगड़ते नजर आ रहे हैं। अब Rajasthan से जो खबर निकल कर आ रही है वो खबर BJP को सुकून देने वाली है। अभी तक Satta Bazar में BJP Congress से बहुत पीछे चल रही थी, लेकिन BJP के ब्रांड Modi की सभा के बाद Rajasthan में BJP ने Baji को पलट कर रख दिया है और Satta Bazar की माने तो Congress और BJP के बीच मुकाबला कांटे का हो गया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या Rajasthan की जनता का मूड 7 दिसंबर तक ऐसे ही बना रहता है या फिर बदलता है। अगर Rajasthan की जनता का मूड बदला तो BJP के लिए बुरी खबर होगी, लेकिन अगर जैसा बना हुआ है ऐसा बना रहा तो फिर Rajasthan में इतिहास रचते हुए BJP दोबारा सत्ता में आ जाएगी।